हेलो फ्रेंड्स, स्वागत था आपका अपने यूट्यूब चैनल पर गैस, CBI जाज चल रही है, मेडिकल कोर्सेज में एड्मिशन को लेकर, खासकर MBBS को लेकर तो मुना भाई MBBS मूवी आई थी, काफी टाइम पहले, काफी सालों पहले, आप सभी ने देखी होगी और सभी को पसंद भी आई थी कोचिंग इंस्टिट्यूट्स भी CBI के रेडार पर है, क्योंकि जो कोचिंग इंस्टिट्यूट्स है, उनके थ्रू स्टुडेंट्स एड्मिशन लेते हैं, एक मेडिकल सीट की कीमत 20 लाख रुपे लगाई गई है, ऐसा CBI जाच में आया है, क्योंकि CBI जाच हो रही है, पुखता सभूतों के साथ 2022 में काफी जादा गाईज धांदली हुई है, और 2023 का अभी स्टार्ट हो रहा है, तो इसलिए CBI एक्टिव हो रही है, बहुत जादा तो जो भी स्टुडेंट CBI नीट यूजी 2023 की प्रिपेशन कर रहे हैं, उनको अच्छे से प्रिपेर होना है, क्योंकि अब जो है, बिल्कुल भी जो एड्मिशन होंगे, वो आपके फर्जी वाड़े या स्कैम के तहत नहीं हो सकते हैं, इसलिए आपको अच्छे से प्रिपेर होना है, किस तरेके से मुना भाई MBBS मूवी की तरज पर नीट एक्जाम में गड़बड़ी हुई है, ये म आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो सबसे पहले, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजेगा, ताकि आपको नीट यूजी से रिलेटिड की हर्ट टाइप की इन्फोर्मिशन, चाहे वो ओफिशल नॉटिस से रि पल-पल की अपडेट आपको इस चैनल के थूरू प्रोवाइड करवाई जाएगी, अब देखे हम बात करते हैं, मुना भाई, MBBS जो मुई आई थी, उसके अंदर क्या गडबड करके एडमिशन लिया था, और आप जो नीट एक्जाम हो रहे हैं, उनमें किस टाइप की कीमत है, वो 20 लाख रुपे लगाई, CBI टीम ने सोंगवार को दिल्ली से आठ लोगों को गिरफतार किया था, इनसे पूछताच के बाद सारे घोटाले का परदा फर्श किया गया है, देश में डॉक्टर तयार होने के लिए नीट का एक्जाम फिल्मी तरज पर घोटाला चल रहा है, केंदरिया, CBI, जाज ब्यूरो, सेंट्रल ब्यूरो फिन्वेस्टियेशन ने आठ लोगों को गिरफतार करते हुए इस गोटाले को अंजाम दे रहे, मल्टी स्टेट रैकेट का परदाफास किया है, CBI सुत्रों का कहना है कि यह गिरो बोल्यूड फिल्व मुन गिरफतार किये गए इस गिरोहों की सदस्यों ने बताया कि उनका जाल चार राज्यो, यूपी, बिहार, महरास्टा और हर्याना में फैला हुआ है, गिरफतार किये गए आठ लोगों में से 6 नीट एक्जाम का एंटरंस पेपर सॉल करने के काम करते थे, इस गिरोहों का मास सुसील रंजन है, जो सफदर जंग इलाकी का रहने वाला है, सुसील ही पेपर सॉलवर्स को हायर करने से लेकर पेमिंट का लेंदिन करने का काम देखता है, सीवी आई की मुताबिक इस गिरोहों के 11 लोगों के नाम जाज में सामने आया है, बाकी लोगों की तलाश की जा र चात्र की जगे एक एक्सपर्ट पेपर सॉलवर को एकजाम देनी के लिए वहिज दिया जाता था, यह सारा काम फोम भरते समय ही फरजी डोकुमेंट्स के जरी अन्जाम दिया जाता था, एक्सपर्ट सॉलवर को आंसर सीट भरने के बतले 5 लाख रुपए की रकम दी जाती थी, सेस 15 लाख रुपए सुसील और अन्य बिचोलियों के बीच बट जाते थे, कोचिंग इंस्टिटूट्स भी CBI के रेडार पर, CBI सुत्रों ने बताया कि इस मामले में गिरोहों के सदस्तों से पूछताच के बाद बहुत सारे कोचिंग इंस्टिटूट्स का नाम भी स स्कैनर है, तो यह सचाइगी है कि जो कौचिंग इंस्टिटूट्स पेपर गिर्फ अती है, तो कौचिंग सेंटर होते है, इंके जो कनेक्शन होते है, वो काफी हाई होते हैं और वही जो है पेपर लिक करवाते है तो गैस यह आप लोगों के लिए इनफोर्मेशन थी जैसे ही कोई और इनफोर्मेशन मिलती है आपको इस चैनल के दुरू इनफोर्म कर दिया जाएगा जो भी स्टुडेंट से नीट यूजी तो हजारते इसकी प्रपेशन कर रहे है ए आप्लिकेशन फोर्म बहुत जल्द रिलिज होने वाले है जैसे ही रिलिज होंगे आपको इनफोर्म कर दिया जाएगा तो गैस जल्द ही मिलते हैं नेक्स न्यू अपडेट के साथ तब तक के लिए थैंक्यू